हेलो एवरीवन, हैप्पी दिवाली। मैं nupur kashyap एंड मैं आ गई हूँ अपने दिवाली ब्लॉग के साथ। सो चलो आओ आपको दिखाती हूँ आज मैंने सुबह से क्या किया। सो सुबह हो चुकी है दिवाली की एंड यार वही हर साल जैसे हम लोग को रंगोली बनाना है एंड डेकोरेशन भी करना है। तो पापा फ्लावर ले आए हैं, तो अब हम लोगों को ये माला लगाना है। ये हमारा वेदू, ये भी जल्दी उठ गया है हमारे साथ सारा डेकोरेशन करने के लिए। हमने पूरा डांस क्लास भी सजाया, फिर ऊपर का हमारा घर भी सजाया। देखो कितना सारा हमने कचरा कर दिया, क्योंकि फेस्टिवल में अब यही होता है यार, यहाँ आम के पत्ते, केले के पत्ते। और फिर बनाई हमने रंगोली। मेरी सिस्टर ड्रॉ कर रही थी पहले, उसने किया पूरा ड्रॉ और फिर मेरा बाद में काम आता है, तब तक मैंने किया आप लोग के लिए व्लॉग शूट। तो ये रहा मेरा डांस क्लास का गेट, यहाँ से हम एंटर होता है, इसके बाद ऊपर।
और अब मैं बनाने लगी रंगोली। सीरियसली गाइस बहुत बड़ी रंगोली थी, पता है राधा मतलब ये जो राधा कृष्णा या राम सीता की जो रंगोली होती है ना, ये बहुत ज़्यादा ही लेंदी होती है, बहुत टाइम लग गया हमको बनाने में। हम सुबह से बना रहे थे और एक बजे हम लोग इस रंगोली को बनाकर फ्री हुए हैं।
आप लोग की रंगोली कितने घंटे में बनती है गाइस, मुझे बताना ज़रूर आप लोग। और मेरे और करिश्मा के दोनों के हाथ हो गए हैं एकदम लाल लाल। ये देखो मेरे हाथों की क्या हालत हो गई है, मेरा नेल पेंट भी पूरा मिट गया है। सो हम लोग डेकोरेशन भी करते गए, साथ साथ रंगोली भी बनाई हमने और फाइनली हमारी रंगोली बन के हो गई है रेडी। सो बताइए गाइस, हम दोनों ने मिलकर कैसी आर्ट की, आप लोग को अच्छी लगी ना ये राम आएंगे वाली कॉन्सेप्ट जो इस समय बहुत ट्रेंड कर रहा है।
रील भी जरूर देखिएगा गाइस, भूलिएगा मत, ये वाला रील राम आएंगे वाला रेड ड्रेस में मैंने बनाया है। एंड मैंने नहा लिया यार, मैंने बिना नहाए ही बनाया सुबह, क्योंकि मालूम था काला तो होना ही है, धूप में टैनिंग होगी। उसके बाद मैं नहा कर आई और ये बारह तकरीबन बज रहा है इस टाइम, एक, एक डेढ़ बजे मैंने थोड़ा सा शूट किया।
सो, अभी मैं ना शाम को आपको सारा कुछ दिखाऊंगी क्योंकि मैं थक गई हूँ यार। थोड़ी देर रेस्ट करते हैं, चाय नाश्ता करते हैं, खाना खाते हैं एंड मिलते हैं शाम को। ओके गाइस, सो हो गई है शाम और हो गई है पूजा की तैयारी शुरू। ये है हमारा पूजा का कमरा जहाँ पर पूजा की तैयारी शुरू हो गई है। मम्मी ने पूजा स्टार्ट कर दी है, पापा ने, मम्मी ने, सबने मिलकर पूजा किया। काफ़ी अच्छा लगा हम लोगों को। गाइज आप लोग के आने वाली कैसे सेलिब्रेट होती है प्लीज़ कमेंट में बताइएगा। एंड इसके बाद मैंने अपने डांस क्लास की पूजा किया, क्योंकि मैं हमेशा ही करती हूँ यार, अपने अपने बिजनेस पॉइंट की पूजा सबको करना चाहिए और मेरा डांस ही मेरी सबसे बड़ी पूजा है। सो, मैंने यहाँ पे अपने सारे इक्विपमेंट जिसका मैं यूज़ करती हूँ ऑफिस रूम की एंड सभी जगह की अच्छे से पूजा की, सारे रूम्स की की। ये मेरा ऑफिस रूम है गाइस, कैसा लग रहा है बताओ आप लोग। और मैंने पूजा कर लिया है यहाँ पर एंड यार बहुत अच्छा लग रहा था, मतलब दिवाली डेकोरेशन इतना प्यारा रहता है ना, सब जगह लाइट्स ही लाइट्स होती है। और ये मेरी यूट्यूब बटन है जिसके लिए मैंने स्पेशल डेकोरेशन किया है। एंड मिरर पर मैंने लगा दिए हैं प्यारे प्यारे स्टार, जैसे कि मैंने आपको मॉर्निंग में भी बताया था अपने वीडियो में। और ये देखो नाइट में सारे लाइट्स चालू कर दिए गए हैं तो कितना प्यारा लग रहा है। एंड बाहर सब लोग आ चुके हैं फटाके फोड़ने की तैयारी करने की, पूजा तो हो चुकी है। सो अब फोड़ेंगे फटाके। तो सब लोग नीचे आ गए हैं फटाके फोड़ने। एक्चुअली मेरा घर यहीं ऊपर है तो और नीचे मेरा डांस एकेडमी है, सब लोग आ गए हैं घर पे नीचे। और ये रही हमारी राम आएंगे वाली रंगोली एंड ये है मेरा बिल्डिंग। कैसा लगा गाइस? एंड अगर आपको पूरे घर का ब्लॉग देखना है तो कमेंट में ज़रूर बताना, मैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग ज़रूर बताऊंगी। ये मेरी छोटी सिस्टर है जो अपनी रील बना रही है, जो ज़रूरी है। एंड यार हम लोग देख रहे थे कि यहाँ पे तो क्या हम लोग रहते हैं नेशनल हाईवे पे, यहाँ पे ज़्यादा लोग पटाखे तो फोड़ते नहीं है, वैसे तो फोड़ना भी नहीं चाहिए, थोड़े बहुत एंजॉयमेंट के लिए चलता, हमने भी वही किया। एंड यहाँ हमारे आस पड़ोसी में तो सारी शॉप्स वगैरह हैं, बिजनेस पॉइंट है ये, तो हम ही लोग एंजॉय कर रहे थे सारे भाई बहन मिलकर। मैंने सब जगह का सबका वीडियो बनाया कि कौन कौन क्या क्या कर रहा है। सो अभी तो सब लोग क्या है ना खड़े हुए हैं कि कौन पहले जाएगा कौन पहले जाएगा। और ये मम्मी पापा चले अपने अपने हिस्से के फटाके फोड़ने। ये वेदू ने उनके हाथ से ले लिया कि मैं चलाऊँगा। तो पर हमारे यहाँ क्या है ना, मम्मी पापा ही शुरुआत करते हैं। और ये यहाँ पे स्टार्टिंग हो गई है और ये वेदू का फटाका निकला फुस्सी, जो वहीं वहीं जलकर वहीं वहीं बंद हो गया। इसके बाद मम्मी मम्मी की चक्री तो पता नहीं कहाँ ही चली गई। मैंने सोचा मैं दोनों फुलझड़ी एक साथ जलाऊँ, पर एक ही जल पाई और मैं गिरते गिरते बची। फिर मैंने एक ही को दोनों से जला लिया और मैंने सोचा मैं एक रील बना लेती हूँ, बट फिर यार रील मेरी आड़े में बनी, खड़े में बन नहीं पाई, तो कोई मतलब ही नहीं निकला। मैं मम्मी को भी बुला रही थी, पर फिर उसके बाद सब अनार जलाने लगे। ये शुभम है मेरा भाई, इसने भी अनार जलाए। वेदू इस साल फटाके फोड़ना सीख गया फाइनली, खुद से अलग से जाके वो फोड़ता है फटाके। मैंने भी अनार जलाए, फटाके फोड़े काफ़ी सारे। करिश्मा भी यही है, वो भी फटाके एंजॉय कर रही है। हम लोग, आप लोग बताओगे आप लोग कितने भाई बहनों, कमेंट में ज़रूर बताना ना। आप लोग दिवाली भाई बहनों के साथ सेलिब्रेट करते हो या बाहर कहीं जाते हो, और आप नेशनल हाईवे पे हमारे सामान फटाके फोड़ने में स्ट्रगल करते हो, या आप कॉलोनी एरिया में रहते हो जहाँ आप इजीली फटाके, मेरी अज़म तो कॉलोनी में रहती है तो वो बढ़िया कॉलोनी में फोड़ रही होगी। और हम लोग देखो यहाँ पे ना सारा रोड का एरिया है, तो एक्चुअली क्या होता है बहुत प्रॉब्लम होती है यार। जैसे कि हमने ये आतिशबाजी वाला फटाका यहाँ पर जलाया, ऊपर इतना प्यारा व्यू था, पर वही है ना यार, रोड पे करोगे तो थोड़ा रिस्की हो जाता है करने में, तो हम बहुत कम ही कर पाते हैं ये सब चीज़ें। एंड आप सभी लोगों को happy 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 Diwali guys.